हेलो दोस्तों, आज इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे भारत में महिलाओं की सुरक्षा के बारे में, है? और उसके लिए कानून क्या कहता है, कानून के प्रोविजंस क्या हैं, कौन सी धाराएँ हैं, किस तरह के उसमें जुर्म डिफाइन किए गए हैं और क्यों और कितने इफेक्टिव हैं, इन रियलिटी हकीकत में क्या होता है, इसके बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा। पर पहले मैं शुरुआत करना चाहता हूं कुछ एक आध इंसिडेंट्स और कहानियों से। बहुत साल पहले जब मैं कॉलेज में था कानपुर में, तो तो वहाँ पे उस समय ऑब्वियसली बहुत मैं अरसे पहले की बात कर रहा हूँ, पर उस समय शहर में मतलब ऐसी हालत थी कि ज़्यादातर जगहों पे किसी महिला को मतलब 100 मीटर चलना भी बहुत मुश्किल था। ये मैं कानपुर की बात कर रहा हूँ, पर आप लगा लीजिए कि भारत के तकरीबन सभी ज़्यादातर शहरों में, इवन हो सकता है गांव में भी हालत वैसी थी। अगर कोई महिला कहीं पे चल रही है तो आ, कुछ नौजवान लड़के बैठ के सीटी बजाना या अश्लील हरकतें करना, अननेसेसरी कमेंट्स पास करना, इस तरह की चीज़ें इतनी कॉमन थी कि लोग उसको गलत ही नहीं मानते थे। मतलब जनरली ये था कि चलो ठीक है, ऐसा तो होता ही है। और और इस वजह से स्त्रियों का, खासकर लड़के ये लड़कियों के लिए, उनके फैमिलीज़ के लिए मतलब बहुत ही बड़ा एक सिरदर्द था। यहाँ तक कि हमारा हमारा जो कल्चर है, जो कल्चर मतलब मैं अपना एंशिएंट कल्चर की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे हमारा जो जो समाज में जो लोगों का सोचना है, आप ये देखिए कि हमारी जो पिक्चरें हैं, मूवीज़ हैं, उसमें भी समाज की जो सोचावट है मूवीज़ में भी आती है। तो आप पिक्चरों में क्या देखते हैं, कई फिल्मों में आप देखेंगे कि हीरो भी वैसी हरकतें कर रहा है, वो सीटी मार रहा है, किसी का पी, लड़की का पीछा कर रहा है, आ, उसके पल्लू खींच रहा है। तो इस तरह के जो हरकतें हैं जो जो कि मतलब शर्मिंद कोई अगर करे तो उसमें शर्मिंदगी होनी चाहिए, पर ये फिल्मों में दिखाया जा रहा है कि ये ये हीरो कर रहा है तो मतलब ये बहुत ही कोई अच्छी बात है या कोई मजाक की बात है। तो उस तरह तो ये एक सोचावट थी जो कि मुझे लगता है कि पिछले कुछ 10-20 सालों में इसमें थोड़ा बहुत फ़र्क आया है। पर मैं बात करना चाहता हूँ कि उस समय उस समय जो भारत में कानून क्या था और आज की तारीख में कानून क्या है, और कानून का इम्प्लीमेंटेशन, ऑन ग्राउंड इम्प्लीमेंटेशन कितना इफेक्टिव है, कितना इफेक्टिव नहीं है, उसके बारे में चर्चा करते हैं। ठीक है, तो <clears throat> तो इसमें अगर मान लीजिए किसी महिला के साथ में कोई बदतमीज़ी होती है, छेड़छाड़ होती है या कोई कोई सीरियस ऑफेंस होता है, तो इसमें दो दो मेन ऑफेंसेस हैं। एक तो है बलात्कार का रेप, और दूसरा है उसके बलात्कार से से हटके कुछ और भी हुआ, कोई भी किसी और तरह की बदतमीज़ी, छेड़छाड़ जो भी हुआ, तो उसके लिए कानून में सिर्फ एक ही सेक्शन था पहले 2013 के पहले, जो कि है जो कि अंग्रेजी में कहते हैं outraging the modesty of a woman, मतलब हिंदी में कहें तो एक महिला की लज्जा को भंग करना। पर बेसिकली मोटा मोटा समझ लीजिए कि किसी किसी महिला के साथ में किसी भी तरह की बदतमीज़ी या छेड़खानी या कपड़े खींचना, कोई भी कोई भी ऑफेंस जो उसी एक ही सेक्शन में आता था।
सबसे बड़ा उसका प्रॉब्लम ये था कि वो सेक्शन था बेलेबल। मैं आपको समझाता हूँ उसका मतलब क्या है, ठीक है। तो आ, तो हमारे IPC की धारा है तीन सौ चौवन, थ्री फिफ्टी फोर। तो वो कहता है कि उस उसके मुताबिक अगर कोई भी कोई भी इस तरह की हरकत करता है तो उसको तीन सौ चौवन धारा के अंडर में उसको प्रोसिक्यूट किया जा सकता था और पनिशमेंट दिया जा सकता था। पर वो धारा जो है वो बेलेबल थी, मतलब कि उस धारा में किसी को अरेस्ट किया गया तो उस आदमी को ज़मानत लेने का अधिकार है। ऐसा नहीं है कि पुलिस ने चाहे तो ज़मानत दिया नहीं दिया, ऐसा नहीं है, उसको ज़मानत लेने का अधिकार है। यहाँ तक कि हमारे हमारे सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस है वो यहाँ तक कहते हैं कि अगर बेलेबल ऑफेंस हो तो बेल उसको पुलिस स्टेशन में, यहाँ तक अगर हो सके तो उसको घर पे ही उसको ज़मानत दी जाए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि सुप्रीम कोर्ट का कहना गलत है, वो उन्होंने भी कुछ सिचुएशंस को देख के आ, आ, कुछ चीज़ों को सोच के कहा है और वो अपनी जगह वो सही है, पर उसका एक इम्प्लीकेशन ये भी है। अब आप ये सोचिए, अब आप सोच के देखिए कि मान लीजिए किसी महिला के साथ में कोई बुरी तरह किसी ने मिसबिहेव किया, पर पर रेप नहीं है, बलात्कार नहीं है, पर और किसी भी हद तक कुछ कोई भी इंसिडेंट हो सकता है। कई जगह गांव में आपको पता है, यूपी बिहार नॉर्थ इंडिया में कई जगह ऐसा होता है कि कास्ट दो जातियों के बीच में झगड़ा हो रहा है, तो उसमें खासकर निचली जाति की महिलाएं हैं तो उनको पकड़ के लोग चाहे कपड़े खींचना, चाहे उस तरह के कोई भी हरकतें करते थे। अगर ऐसे इंसिडेंट्स हुए, मैं ये नहीं कह रहा कि सब लोग करते हैं, बट बहुत इंसिडेंट्स ऐसे हुए हैं। तो उस केस में चाहे इंसिडेंट जितना भी संगीन हो, धारा जो लगेगी वो तीन सौ चौवन ही है, और ये तो बेलेबल है, मतलब उसमें यहाँ तक कि अगर उसको अरेस्ट किया भी जाए तो उसको कायदे से देखा जाए तो पुलिस को तुरंत बेल देना चाहिए, उसको थाने में दो घंटे भी रखने का रखने का मतलब नहीं है अरेस्ट अरेस्ट की वजह से। पूछताछ के लिए ऑब्वियसली उनको बुलाया जा सकता है, बट ये था प्रोविजन। अब इसकी इसकी मुसीबत, इसकी दिक्कत आप समझ ही सकते हैं, दिक्कत क्या है। दिक्कत ये है कि जो जुर्म है समाज के के आ, समाज के उस पर देखिए, नज़रिए से देखिए, या किसी भी आम आदमी के के नज़रिए से देखिए, तो ये जुर्म जुर्म जो है वो संगीन है, और उसको लगेगा कि पुलिस ने तो कुछ एक्शन नहीं लिया, वो उसको पकड़ के थाने में ले ही नहीं गई, वो तो मतलब उसके घर गई थी, वहाँ पे वो वापस चली गई। तो एक्सपेक्टेशन हमारे थे कि पुलिस अगर इंसिडेंट ऐसा हुआ है तो उसमें पुलिस स्ट्रॉन्ग एक्शन ले, पर कानून बहुत ही वीक था। और मुझे ये चीज़ आश्चर्य लगता है कि ये कानून 1947 में भारत आज़ाद हो, उसके बाद ये कानून कितने कितने सालों तक इसको बदला नहीं गया, वैसे ही चलता रहा। फाइनली जब निर्भया केस हुआ तो उस उस समय उसके बाद जाके फिर इस कानून को बदला गया, क्योंकि काफ़ी फिर भारत में काफ़ी शोर शराबा हुआ और महिलाओं की सुरक्षा का, का मामला जो है काफ़ी फिर इम्पॉर्टेंट बना, लोगों ने इसके बारे में काफ़ी बात की, राइट। तो अब जो है, अब सिचुएशन चेंज चेंज हो चुका, बदल चुका है, और जो धारा तीन सौ चौवन अब भी है, पर अब वो ऑफेंस नॉन बेलेबल हो गया है, ठीक है। और उसके अलावा चार और ऑफेंसेस, चार और तरह के जुर्म डिफाइन किए गए हैं, और उसमें सज़ा भी पहले के मुताबिक काफ़ी कड़क हो गई है। तो शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो पहला है धारा तीन सौ चौवन, जो कि है अंग्रेजी में कह सकते हैं outraging using of use of criminal force और assault to outrage the modesty of a woman. Hindi में समझिए कि अगर कोई आ, किसी स्त्री की लज्जा भंग करने के लिए उसके साथ में बदतमीज़ी करना, उसके ऊपर किसी भी तरह के बल, बल प्रयोग करना, तो वो हो गया आ, वो हो गया आउटरेजिंग ऑफ मॉडेस्टी। उसमें तीन सौ चौवन है और उसमें ये सेक्शन पहले बेलेबल था, अब ये नॉन बेलेबल हो गया है, ठीक है। मतलब इसमें किसी को अरेस्ट किया जाए तो फिर उसको अगर कोर्ट में ले जाया जाता है तो उसको नॉर्मली उसको जेल भेजा जाएगा, उसको जुडिशल रिमांड में भेजा जाएगा कुछ दिनों के लिए, ठीक है। तो ये एक एक चेंज आया। दूसरा ये कि इसमें पहले जो सज़ा थी वो वो कोर्ट के ऊपर थी, कोर्ट चाहे तो एक साल सज़ा दे चाहे छः महीने दे, उसका कोई उसमें कोई ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं था। अब यह है कि इसमें कम से कम कम से कम एक साल की एक साल की सज़ा कम से कम होगी, एक साल की जेल, और ये पाँच साल तक हो सकती है, राइट। तो ये ये दो बड़े चेंज आए हैं धारा तीन सौ चौवन में, और मुझे लगता है कि ये संशोधन जो हुआ है कानून में ये बहुत ही बढ़िया चेंज हुआ है। और इसकी हालांकि ये काफ़ी नहीं है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन के इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इम्पॉर्टेंट होना, वो स्ट्रांग होना चाहिए, पर कम से कम कानून तो एटलीस्ट एक जगह पे आ गया है। पहले कानून ही नहीं था तो पुलिस फिर करती क्या थी? आप देखिए कि जहाँ पहली बात तो जहाँ पे वो ध्यान नहीं दे रहे वो तो नहीं दे रहे हैं, पर जहाँ अगर कोई पुलिस अफसर कुछ करना भी चाहे तो कानून बहुत इतना वीक था। पुलिस वाले करते क्या थे, मान लीजिए किसी दो लड़कों को पकड़ लिया, वो छेड़खानी कर रहे हैं, तो उनको उन्होंने फिर पकड़ के थप्पड़ लगा दिए या फिर वो कान पकड़ के उठक उठक बैठक करा दिया। मेरे हिसाब से वो सारी चीज़ें वो सही नहीं है। पुलिस का काम होना चाहिए कि कानून के मुताबिक किया जाए, कानून स्ट्रांग होना चाहिए, राइट। कानून स्ट्रांग नहीं होता तो इस तरह की बेवकूफ़ी वाली हरकतें हरकतें उनको करनी पड़ती हैं। और फिर अल्टीमेटली इसमें होता है कि लोग भी कहें कि पुलिस देखो बदतमीज़ी कर रही है, ज़्यादती कर रही है, कानून के ख़िलाफ़ जा रही है। और इसको डिनाई नहीं किया किया जा सकता है क्योंकि कानून ये परमिशन पुलिस को नहीं देता है कि किसी को बैठ के किसी को पकड़ के उठे बैठक कराया जाए, थप्पड़ लगाया जाए, वो कानून अलाउ नहीं करता है। तो पुलिस एक तरह से कानून की जो में जो गैप है उसको उसको भरने के लिए अपने हिसाब से कुछ कार्रवाई कर कर रही थी। ये एक सिस्टम पहले बना हुआ था, तो एक ये चेंज हो गया है, ठीक है। तो ये था उस समय के कानून में चेंज। इसके अलावा और नए कानून आए हैं। धारा तीन सौ चौवन के बाद अगला अगला हम डिस्कशन डिस्कशन करते हैं तीन सौ चौवन ए, राइट, जो कि है सेक्सुअल हैरेसमेंट। पहले ये कानून नहीं था, ये 2013 का जो संशोधन हुआ है उसमें इस कानून को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो इसमें कुछ स्पेसिफिक एक्टिविटीज़ हैं जो कि इस कानून के तहत वो जुर्म है। जैसे कि मान लीजिए कोई किसी महिला की इच्छा के अगेंस्ट में कोई फिजिकल कांटेक्ट करना, राइट, किसी को पोर्नोग्राफी दिखाना या फिर कोई सेक्सुअल फेवर्स मांगना, तो इन सब ये तीन तरह की हरकतें हैं, ये अब स्पेसिफिक स्पेसिफिकली ऑफ ये गैर कानूनी है, जुर्म है और इनके लिए तीन साल तक की सज़ा हो सकती है, है? मेरे हिसाब से ये एक एक बहुत ही स्ट्रांग प्रोविज़न नया लाया गया है। और जो और अगर किसी महिला के साथ में कोई मान लीजिए कोई अश्लील शब्द बोलता है या कोई आ, या कोई उस तरह से सेक्सुअल रिमार्क्स पास करता है तो उसके लिए एक साल की सज़ा है इस कानून के अंदर। और मैं आपको इसका इम्पोर्टेंस बताता हूँ। इसका इम्पोर्टेंस इसलिए है कि पुराने कानून में मान लीजिए कोई कोई स्त्री चल रही हो, किसी ने कुछ बोल दिया, तो उसके लिए एक्चुअली कोई आ, कोई स्ट्रॉन्ग कानून था ही नहीं। वो 354 में तीन सौ चौवन में भी वो कवर नहीं हो पाता। तो इसको पुलिस क्या करती थी, इसके लिए पेटी केस इशू करती। पेटी केस में क्या होगा, पेटी केस में आपको पचास सौ रुपये का फ़ाइन हो जाएगा। अब आप ही बताइए उससे कौन डरेगा? मतलब ये पेटी केस नॉर्मली दिया जाता है, मान लीजिए कोई सड़क के किनारे खड़ा हो के कोई सिगरेट पी रहा है, तो उस तरह के उस तरह की चीज़ों के लिए पेटी केस दिया जाता है। और ये जो जो अश्लील हरकतें हैं इसके लिए भी वही एक सज़ा हुआ करती थी बहुत सालों तक। तो अब ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है कि अब ये स्पेसिफिकली एक क्राइम हो गया। तो अब मान लीजिए बसों में, सड़कों में, सड़कों पर या फिर मार्केट में अगर कोई भी इस तरह की हरकतें करता है तो कम से कम अब पुलिस के पास में एक कानून है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। अब पुलिस कहाँ तक कर पाती है, कितना प्रैक्टिकल है, कितना इंटरेस्ट लेते हैं, कितना सिंसियरिटी है, वो वो अगला सवाल है, पर कम से कम कानून तो अब एक आ गया है। ठीक है, तो ये था तीन सौ चौवन ए। और ये सेक्शन तीन सौ चौवन जो सेक्सुअल हैरेसमेंट वाला है ये बेलेबल है, मतलब कि इसमें अगर किसी को अरेस्ट किया गया तो उसको ज़मानत तुरंत मिल जाएगी। ठीक है, इसके अलावा तीन और नए सेक्शंस बनाए गए हैं जो कि 354B, 354C और 354D हैं। ठीक है, तो A B C D. So 354B जो है वो है आ, वो है किस जो कि कहते हैं अंग्रेजी में डिस्ट्रोबिंग, मतलब किसी महिला के कपड़े हटाना, और वो नॉन बेलेबल ऑफेंस है, तो बहुत ही मतलब सीरियस ऑफेंस है। फिर उसके अगला आता है वॉयरिज्म, मतलब किसी महिला की प्राइवेसी को वायलेट करना या मान लीजिए उनके प्राइवेट फ़ोटो शेयर करना, उस तरह की चीज़ें। तो वो पहले फर्स्ट ऑफेंस, पहला ऑफेंस जो है वो बेलेबल है, उसके बाद होगा तो वो नॉन बेलेबल है। और फाइनली एक फाइनली जो जो 354D है वो है स्टॉकिंग, मतलब किसी का किसी किसी महिला का पीछा करना या अनवांटेड अनवांटेड उस तरह के एक्शंस लेना। और उसमें भी पहला ऑफेंस पहला ऑफेंस जो है वो बेलेबल है और अगर वो रिपीट करता है तो फिर वो नॉन बेलेबल हो जाता है। तो जैसा कि आपने देखा कि अब जो अब ये सिर्फ एक, एक सेक्शन नहीं है, अब ये जो महिलाओं के अगेंस्ट जो भी इस तरह की एक्टिविटीज़ हैं उनको, उनके लिए टोटल पाँच धाराएँ हैं जो अलग-अलग एक्टिविटीज़ को जुर्म डिक्लेयर करती हैं और कई एक्टिविटीज़ के, के कई इस तरह के जुर्म हैं उसमें ये मामला जो है ये एक नॉन बेलेबल ऑफेंस बन जाता है और ये सारे कॉग्निजेबल हैं। मतलब कि इस तरह के 354, 354 ए, बी, सी, डी ये पाँचों सेक्शन के, के तहत अगर कोई भी इलीगल एक्टिविटी होती है तो उसमें पुलिस डायरेक्टली एफआईआर दर्ज करके उनको अरेस्ट करके बाकी क्रिमिनल एक्शन प्रोसिक्यूशन के लिए ले सकती है। एक और जो फ़र्क आया है वो ये है कि ये कई धाराओं में मिनिमम मिनिमम पनिशमेंट दिया गया है कि कम से कम इसे मिनिमम एक साल या मिनिमम तीन साल पनिशमेंट होना चाहिए, तो ये पहले नहीं था। तो मतलब एक तरह से कानून के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अब कानून, एक कानून का जो भाग है वो तो डेफिनेटली काफ़ी स्ट्रांग हो गया है। तो अब सवाल आता है कि इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है वो कैसे, कैसे मजबूत किया जाए और, और जो उसमें मुझे लग, जो लगता है सबसे पुलिस और हमारा जो न्यायिक सिस्टम है उसका रोल तो है ही, बट उससे भी ज़्यादा रोल समाज का है, राइट? कि समाज में अगर कोई हरकत अगर गलत मानी जाती है, लोग उसको डिसअप्रूव करते हैं, उसको बुरा मानते हैं, तो फिर, तो फिर लोग वो करने में झिझकेंगे। अगर समाज में लोग उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं कि चलिए ठीक है वो हो रहा है, और दूसरा कि लोग अगर चीज़ों को नज़रअंदाज करके निकल जाते हैं कि अगर मान लीजिए कोई आदमी किसी महिला के साथ में बदतमीज़ी कर भी रहा है, कभी-कभी खुले खुलेआम मार्केट में भी, सड़क पे, इवन कॉलेजेस में इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं और लोग सिर्फ देखते रह जाते हैं, कोई इसमें इंटरवीन नहीं करना चाहता। तो, तो वो एक मानसिकता है वो बदलनी है। सिर्फ कानून से, कानून सिर्फ काफ़ी नहीं है, कानून को इम्प्लीमेंट करने के लिए लोग चाहिए, उसके लिए सिस्टम्स चाहिए, तो और, और फाइनली उसके लिए जो समाज है, उस समाज का भी एक, समाज की भी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो अगर हम आप सब लोग मिलके उसको इन, इन, इन कानूनों को समझ, समझें और इनका इम्प्लीमेंटेशन के लिए सरकार और पुलिस की सबकी सहायता करें, और इस तरह के अगर ऑफेंसेस हों तो इसको डेफिनेटली आप कोर्ट्स और पुलिस के सामने लेकर आइए, और तभी हम इन क्राइम्स को, इन, इन जुर्मों को रोक पाएंगे, कम कर पाएंगे। ठीक है, तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और मैं बहुत जल्दी आपसे फिर मिलूंगा अगले वीडियो में। Thank you very much, thank you, bye.